आज मैं आपको 10 ऐसे टिप्स बताऊंगी जिनको आप अपनी जिंदगी में फॉलो करेंगे, आपका चेहरा ऐसा ग्लोइंग बनेगा, चमकदार बनेगा, चेहरे के दाग धब्बे, झाइयां, झुर्रियां सब खत्म होके आप 40 की उम्र में भी 20 जैसी आपकी स्किन लगेगी। आप हमेशा जवान रहेंगे, स्किन आपकी जगमगाती रहेगी। ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आज के टाइम में हर किसी को पता होनी चाहिए, लेकिन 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 हर किसी को नहीं होती पता, इसीलिए हम अपनी उम्र से बड़े दिखने लगते हैं। हमारी स्किन जो है उसकी खराब होने की स्पीड बहुत तेजी से पकड़ती है और हमारा चेहरा उम्र से पहले ही मुरझा जाता है, शाइन खत्म हो जाती है, काला पड़ जाता है, दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ पड़ जाती है। तो मेरे बताइए घरेलू 10 टिप्स अगर आप अपनी जिंदगी में फॉलो करेंगे, आपका चेहरा हमेशा जगमगाता रहेगा, उम्र से आप बहुत कम दिखाई देंगे, स्किन आपकी जवान रहेगी। तो टिप नंबर 1 है पानी। आपको डेली सुबह उठ के सबसे पहले पानी पीना है। पता सबको होता है लेकिन करता कोई नहीं है, कर, कोई नहीं, नहीं बोलूंगी कोई नहीं करता है, कुछ लोग करते भी हैं, लेकिन बहुत सारे लोग आज भी ऐसे हैं जिनको उठते ही चाय पीनी होती है या कुछ और खाना होता है। आपको भूखे पेट सबसे पहले जितना आप पी सके, आप एक ग्लास पी सकते हैं, एक ग्लास पीजिए, डेढ़ ग्लास, दो ग्लास, जितना कैपेसिटी में आपका पेट भरता है उतना आपने पानी पीना है। कोशिश करें एक ग्लास पानी आपने ज़रूर पीना है। खाली पेट पानी पीने से आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी, सारी गंदगी आपकी जो है टमी की वो निकल जाएगी, क्योंकि आपने खाली पेट पानी पिया है, वॉश हो जाएगी आपकी बॉडी अंदर से और वो ग्लो आपके चेहरे पे दिखेगा। पानी पीने से आपकी स्किन हाइड्रेट रहेगी। और इसी के साथ साथ दिन में 8-10 ग्लास पानी वैसे भी पीना है, ये भी नहीं है सुबह में पी लिया और पूरा दिन आपका पानी पीने का मन ही नहीं कर रहा है, तो पानी आपने पीते रहना है। दूसरी चीज़ है लोशन। क्या होता है, हम लोग सोचते हैं हमारी स्किन तो ऑयली है, हमें लोशन की क्या ज़रूरत है, या फिर कुछ लोग लगाते भी है नहीं भी लगाते, अरे अभी तो हमने फेस वॉश थोड़ी किया है, हमें नहीं लगाना, मूड नहीं है, ऐसे नहीं होता है। क्या होता है, हमारी स्किन पे ड्राइनेस आ जाती है अगर आप अपनी स्किन पे लोशन नहीं लगाते, मॉइस्चराइज़र नहीं लगाते हैं, और उस, उस वजह से आपके चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ती हैं, आपको पता भी नहीं चलता है, आपका चेहरा उम्र से पहले मुरझाना स्टार्ट हो जाता है, झुर्रियाँ आने स्टार्ट हो जाती है। हमें लगता है एजिंग की वजह से हो रहा है, एजिंग की वजह से इतना नहीं होता है, जितनी आपकी एज होती है उससे ज़्यादा मुरझाया झुर्रियों वाला आपका चेहरा हो जाता है। आपने डेली दिन में कम से कम 2 बारी या 3 बारी हो सके तो लोशन लगाना चाहिए। जब भी आप अपना चेहरा धोते हैं आपको मॉइस्चराइजर, लोशन जो भी आपको पसंद हो, आपको सूट करता हो, वो लोशन आपने लगाना है ताकि आपकी स्किन हाइड्रेट रहे। अगर हम कुछ भी स्किन पे नहीं लगाते हैं और हमें लगता है बहुत ऑयल वैसे ही हमारी स्किन पे आ रहा है, वो इसीलिए बहुत ज़्यादा ऑयल आता है क्योंकि आपकी स्किन पे कुछ भी नहीं लगाते तो जो हमारी स्किन है वो अपने आप ऑयल निकालती है और वो फिर और ज़्यादा में आपकी स्किन चिपचिपी सी हो जाती है। तो आपको हमेशा एक अच्छा मॉइस्चराइज़र सुबह में, दोपहर में, रात को सोने से पहले हमेशा लगाना बहुत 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 ज़रूरी होता है। तीसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, आपको जूस ज़रूर पीना चाहिए। चाहे आप सब्जियों का जूस पिए, चाहे फ्रूट का जूस पिए, चाहे किसी भी चीज़ का, गाजर का, खीरे का, या फिर जो है संत मौसम मौसमी का, संतरे का, जिस भी चीज़ को आ, का आपको जूस पसंद है वो जूस आपने ज़रूर पीना है, क्योंकि अंदर से हमारी बॉडी में अगर विटामिन्स की कमी रहेगी तो वो हमारे बॉडी पे, हमारे स्किन पे, हमारे चेहरे पे ज़रूर दिखेगी। तो आपने हमेशा जब भी आपको, चाहे आप, आप अफोर्ड कर सकते हैं तो डेली पिए, वरना आप जब भी आपको मौका मिलता है आप जूस ज़रूर पिए। या फिर आप घूमते फिरते आपको जूस निकालने में बड़ा ही आलस आता है तो जो आपके हाथ लगता है, चाहे टमाटर है घूमते फिरते, गाजर है, आप गाजर कट कर रहे, अपने लिए गाजर निकाल लिया, तो इस तरीके से आप ये चीज़ें खाएंगे तो आपकी बॉडी में विटामिन्स पूरे रहेंगे और जिसकी वजह से हमारी स्किन पे जो है ग्लो बना रहेगा, हमारी स्किन मुरझाई मुरझाई नहीं लगेगी। और इसके बाद है हमारा ग्रीन टी, मैंने नोट कर लिया है ताकि मैं भूलूँ ना। ग्रीन टी बहुत अच्छी होती है हमारी बॉडी के लिए, हमारा जो है पेट के एसिड को भी कम करता है। अगर आपको एसिडिक प्रॉब्लम है, गैस बहुत बनती है, या फिर जो है आपके चेहरे को बहुत ग्लोइंग बनाता है, सुंदर बनाता है, तो ग्रीन टी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आपने ग्रीन टी ज़रूर पीनी चाहिए। इसके बाद आता है हमारा बेसन। बेसन जो होता है, मैं आपको क्या बताऊं, बहुत पुराने टाइम से सुंदरता को बढ़ाने के लिए बेसन चलता हुआ आया है। बेसन हमारे चेहरे के तेज को, ग्लो को बढ़ाता है, बहुत अच्छे फेस पैक का काम करता है, आपकी स्किन के काले दाग धब्बे, झाइयों को ख़त्म करता है। तो आपने समय समय पे बेसन दही मिला के मिक्स करके आपको जब भी आपको टाइम मिलता है बेसन दही का पैक आपको अपने चेहरे पे ज़रूर लगाना चाहिए। एक चुटकी उसमें हल्दी भी डाल लेनी चाहिए, वो आपके सारे मैल गंदगी को निकाल देता है, डेड स्किन को, और आपके चेहरे को बिल्कुल फ्रेश बनाता है। एक फेशियल की तरह आपके चेहरे पे निखार लाता है और आपके चेहरे को ग्लोइंग बनाता है। इसके बाद हमारा आ जाता है, क्या आ जाता है, फेस मसाज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। I guarantee के बहुत कम लोग करते होंगे ऐसा, हम अपने लिए टाइम नहीं निकालते हैं। I know बच्चे हैं, घर है, मेरे साथ भी ऐसा होता है, बहुत ज़्यादा हमारा जो टाइम होता है हाउस वाइफ का घर में निकल जाता है। बच्चे को संभालना है, घर के काम करने हैं, हस्बैंड के काम करने हैं, अपने काम फिर हम छोड़ देते हैं और ये नहीं करना है। अगर आप अपने जो आप थर्टी प्लस के हो गए हैं और आप जो है डेली अपने चेहरे पे मसाज करें पाँच मिनट सिर्फ, ज़्यादा नहीं, रात को सोने से पहले कोई भी, और आप कुछ और भी आपको नहीं लगाना, आप नहीं लगा सकते, नारियल का तेल ले ले, ऑलिव ऑयल ले ले, बादाम का तेल ले ले, या फिर सब छोड़ो, बहुत इजी, इतना तो कर ही सकते हैं। जो आप मॉइस्चराइज़र लोशन लगाते हैं ना, वही थोड़ा एक्स्ट्रा लेके अच्छे से मसाज करते हुए अपने चेहरे पे, अपनी स्किन पे, और फिर उसको लगाए। थोड़ा दो तीन मिनट अपने चेहरे को दे ले। हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ मसाज करें, अपना चेहरा ऊपर की तरफ लिफ्ट करें। और चाहे तो एलोवेरा जेल से कर सकते हैं, उसमें थोड़ा विटामिन ई कैप्सूल मिला सकते हैं, लेकिन बहुत से तरीके हैं मसाज करने के। आप मेरी वीडियोस में ही देखते हैं, मैं आपको कितने सारे तरीके बताती हूँ जो आपको सूट करता है। आपने मसाज ज़रूर करना चाहिए। मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप अपने फेस पे मसाज करते हैं तो आप अपनी उम्र से बहुत जवान लगेंगे, आपकी स्किन टाइट हो जाएगी और इतनी आसानी से आपकी स्किन लूज नहीं होगी। तो फेस मसाज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। थर्टी प्लस के बाद तो बहुत ही ज़्यादा सच में इंपॉर्टेंट होता है। मैं हमेशा करती हूँ रात को सोने से पहले अपने चेहरे पे फेस मसाज, ठीक है। इसके बाद हमारा पॉइंट आ जाता है दही। दही में विटामिन सी होता है, हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। कहते हैं ना, अगर आप एक कटोरी दही डेली खाते हैं आप डॉक्टर के पास कभी नहीं जाएंगे। उसी तरह से ये है कि अगर आप दही अपने फेस पे लगाते हैं, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाता है, झुर्रियाँ मिटाता है, काले दाग धब्बे दूर करता है। तो दही आपको जब भी टाइम मिले दही से क्लिनजिंग फेस की कर लीजिए। अपना एक चम्मच दही अपने हाथ पे ही रखा और इस तरह से अपने फेस को अच्छे से किया और फिर नॉर्मल पानी से धो लिया। इस तरीके से आपने दही यूज़ करना चाहिए, स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। इसके बाद आता है दूध। बेस्ट क्लिनजर होता है, दुनिया का सबसे अच्छा क्लिनजर। आपकी स्किन कितनी भी मैली क्यों ना हो रखी हो, कितनी भी सावली क्यों ना हो रखी हो, अगर आप कच्चा दूध लेके, जो उबला हुआ गर्म किया हुआ दूध ना हो, उसको आप अपने इस फेस पे, अपने हाथों पे, पैरों पे, पूरी बॉडी पे कहीं पे भी लगाते हैं तो आपका रंग निखरता है, सारा मैल कटता है, काले दाग धब्बे कटते हैं, ठीक होते हैं, झाइयाँ ख़त्म होती है, आपकी स्किन को टाइट बनाता है, ढीली स्किन को टाइट बनाता है, झुर्रियाँ मिटाता है। आप चाहे तो कभी-कभी साबुन की बजाय एक आधी कटोरी में दही वो दूध लेके जाए बाथरूम में और उससे अपनी बॉडी को क्लीन करे। हफ्ते में एक बारी कर ले, पंद्रह दस दिन में कर ले। आप खुद देखेंगे जितना आप साबुन से निखर के नहीं आते हैं बाहर, जिस दिन आप दूध से नहाएंगे कमाल का आपकी बॉडी पे निखार आएगा। स्किन वाइटनिंग का काम करता है, सारी गंदगी को निकाल देता है, बहुत ही आसानी से दूध आपकी सारी गंदगी को निकाल देता है, मैल गंदगी को, ठीक है। इसके बाद हमारा पॉइंट आता है टमाटर। उसमें भी विटामिन सी होता है, हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है, काले दाग धब्बे दूर करता है। टमाटर लिया, बीच से कट किया, अच्छे से अपनी स्किन पे इस तरह से मसाज किया जब तक आधा टमाटर ख़त्म ना हो जाए। अगर आप हफ्ते में तीन बार ऐसे कर लेना, बिल्कुल आपकी रंगत बदल जाएगी, चेहरा बहुत ग्लोइंग बनेगा, सारे दाग धब्बे सब ख़त्म हो जाएंगे और आप बोलेंगे भाई वाह ये क्या ही हो गया, बिल्कुल ही चेहरा हमारा चेंज हो गया है। तो बहुत हमारी स्किन के लिए अच्छा काम करता है टमाटर। इसके बाद आता है लास्ट में नींबू पानी। नींबू पानी में आप नींबू पानी बना के उसमें शहद एक चम्मच डालें, मिक्स करें, पी ले, स्किन आपकी बहुत ग्लोइंग बनेगी। चेहरे पे ऐसा ग्लो, ऐसा नूर आएगा कि आप खुद ही देखते रह जाएंगे, पड़ोसी, रिश्तेदार, पति सब देखते रह जाएंगे कि कैसे ग्लो आता जा रहा है, किस तरह से स्किन आपकी ग्लोइंग होती चली जाती है। ये कुछ चीज़ें हैं कि 10 टिप्स अगर आप अपनी ज़िंदगी में फॉलो करते हैं, आपकी स्किन ग्लोइंग बनती है, काले दाग धब्बे ख़त्म होते हैं आपके, चेहरा बेदाग, गोरा और ग्लोइंग बनता है और सबसे अच्छी बात स्किन टाइट बनती है। आप ये चीज़ें हमेशा अपनी लाइफ में फॉलो करें और इनको अप्लाई करें और अपनी खूबसूरती को बढ़ाएं। वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा वीडियो को शेयर करें ताकि ये चीज़ें औरों को भी पता लगे, वो भी अप्लाई करें और खूबसूरत त्वचा के मालिक बने। चेहरा ऐसा चमकेगा, ऐसा निखरेगा कि बस आप मुझे याद करेंगे। लाइक ज़रूर करके जाना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ कल आपसे एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.